आज एक खबर दैनिक जागरण में आई है। हालांकि मैं खबर पढ़ना बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करता हूं, बट थोड़ा सा ये मेरे क्लोज है कि Uttarakhand में मेरे को लगता है, मुझे जहां तक फील होता है कि MBBS की सीट्स कम है बाकी you know progressive state के कंपेयर में, तो यहाँ पे सीट्स बढ़नी चाहिए। और गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव भी लिया था, बट ऑफकोर्स कोई ये भी कहने में डाउट नहीं है कि पॉलिटिकल will power ना होने की वजह से यहाँ पे सीट्स इंक्रीज नहीं हो पा रही हैं। इनॉग्रेशन हो गया, फाउंडेशन स्टोन डाला गया है, जैसे कि Almora medical college, Pithora medical college और उसके बाद Rudrapur medical college, Haridwar medical college, और अगर आपने कुछ दिन पहले न्यूज़ पढ़ा हो तो यहाँ पे पौड़ी डिस्ट्रिक्ट में कोटद्वार में वहाँ पे भी MedicalCollege के लिए ज़मीन आवंटित हो गई। उस ज़मीन को किसी ने यूज़ यूज़ किया था तो उसके लिए प्रशासन ने कार्रवाई की थी, दो तीन दिन पहले न्यूज़ है। वहाँ पे भी ज़मीन आवंटित हो गया है। यानी देखा जाए तो पिथौरागढ़, Almora दो, रुद्रपुर तीन, Hardwar चार और कोटद्वार पाँच, तो पांच MedicalCollege प्रोसेस में है। और एक्चुअल में यहाँ कितने MedicalCollege है देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ MedicalCollege यहाँ पे चार हैं, दून, Haldwani, श्रीनगर और Almora. Almora भी बड़ी मुश्किल से खुला था। वहीं पे प्राइवेट MedicalCollege तीन हो गए हैं, चौथा इतनी तेजी से बन गया है, अगर कोई और अड़चन ना आती एम सी एनएमसी की तो ग्राफिक एरा इस साल चालू हो जाता, अगले साल तो लगभग वो चालू हो ही जाएगा। तो ग्राफिक एरा एक जगह पे है जहां पे एक प्राइवेट बॉडी है, एक साल के अंदर MedicalCollege बना ले रहा है और हमारे यहाँ सालों से नहीं बन पा रहा है। रुद्रपुर काफी अच्छी उम्मीद थी रुद्रपुर MedicalCollege की, क्योंकि रुद्रपुर MedicalCollege में सब कुछ रेडी है, प्रिंसिपल भी थे, सारा स्टाफ भी था, सब कुछ बन गया था, but building according to the you know norms नहीं हो पाया क्योंकि ठेकेदार ने गड़बड़ किया। अब अभी आज आपने दैनिक जागरण में न्यूज़ पढ़ा होगा कि जब मैं रुद्रपुर शुरू नहीं हो रहा था तो मैंने एक आपको न्यूज़ दिया था, बोला था कि Dehradun के लिए 200 सीटें करने के लिए शासन यहाँ पे यानी जो गवर्नमेंट है वो एक प्रोसेस तैयार कर रहा है, फाइल तैयार कर रहा है, तो कि दून को 200 सीटें दिलानी है, जबकि Haldwani इससे पुराना है, वहाँ 125 सीटें हैं, वहाँ 150 नहीं किया जा रहा है। दून को 200 सीट दिलाने के लिए प्रोसेस चालू किया था। अब एनएमसी का एक रूल आया है कि 150 से ज़्यादा सीटों की मान्यता देंगे ही नहीं, मान्यता आप देंगे 50, 100, 150 इस आ, नंबर में, तो दून की ऑलरेडी 150 है, तो अब दो सौ सीटों की मान्यता मिलना लगभग लगभग क्या नामुमकिन ही है। तो ये जो उम्मीद थी वो भी खत्म हो गई। इससे अब, अब ये लग रहा है कि अगले साल Uttarakhand में कोई सीटें फिर नहीं आएंगी। Haridwar को काफी प्रमोट किया गया, Hardwar आ जाएगा, कुछ लोग कहने लगे रुद्रपुर से पहले Hardwar चालू हो जाएगा।
पता नहीं, लेकिन Hardwar भी लगभग तैयार है बनके, रुद्रपुर बन के तैयार है, Almora पिथौरागढ़ कहने की बात है। अगर ये दो चाहें तो गवर्नमेंट तो ये दो तो आ ही सकती हैं, लेकिन मुझे जो पर्सनली लग रहा है कि ये दोनों भी नहीं आएंगी। तो ये पूरा का पूरा न्यूज़ था, मैंने लगा, मुझे लगा कि मैं आपको शेयर करूं। बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं करिए, तैयारी आप ऐसी करिए कि ये दो कॉलेज ना भी खुलें तो भी आपका सिलेक्शन हो, क्योंकि उम्मीद करना तो बेकार ही है यहाँ पे।